Hello Dear Students, Delhi University के Open Book Examination के regarding 13 दिसंबर एक बच कर बाइस मिनट पर Delhi University ने सबी स्टुडेंटों को जाद दितर को मेल कर रहा है तो ये Open Book Examination के regarding notification आया तो चली देख लेते हैं इस मेल में आखिरकार क्या लिखा हुआ है तो जैसी हम इस मेल पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक खुल के आता है email submission important point ठीक है आप अपनी answer script को यदी email पर upload करोगे जिस condition में तो उस दोरान आपको कौन-कौन से point धियान रखने है तो वो यहाँ पर इन्होंने बताया है पहली बात तो यह first point कह रहे हैं कि student are advised to submit the script in the OBE portal कि सभी student को सला दी जाती है कि आप अपने open book examination के portal पे ही अपनी answer script को upload करें second point कहते हैं यदी किसी student को मानलीजी का समस्य हो रही है कि upload नहीं कर पा रहे हो तो आप email के माद्यम से जो है upload कर सकते हो पहली बात तो यह आपको पता होगा कि email का option guidelines में नहीं दे रखा था लेकिन अब internet connectivity का reason हो सकता है बहुत अलग अलग technical issue हो सकता है लेकि इसलिए इन्हों को mail करनी पड़ रही है कि आप जो है mail पर अपनी answer script upload कर सकते हो ठीक है और वो कौन सी mail है कहां पर मिलेगी मैं आपको सारी जानकार देने वाला हूँ तो यहां पर दे रखा है तो यह समझ माँ आ गया second point कि in case any problem student can be submit by email to the nodal officer of the respective college ठीक है आपके college का जो भी nodal officer है और nodal officer के आपको अगर email ID नहीं पता है तो उस वीडियो का link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा आप उस वीडियो को देख लेजिएगा वहां पर हमने सभी college की email ID बता रखी है जो open book examination के nodal officer है आपके college के ठीक है जी आगे कहते हैं लेक email करेगा अपने respective college के nodal officer को अपनी answer script तो आपको जो है आपका वाक्ये में ही अपनी चीजें आपकी fail हुई है जब आप upload कर रहे थे यानि कि उन्हें एक कारण चाहिए ना कि आपने मान लेजेगा 8 गंटों मैं ऐसे paper कर लिया फिर आप upload कर दोगे तो उससे फायदा थोड़ कि screenshot आपको लेना होगा तो screenshot आप ले लिजेगा और उसके बाद upload करिएगा ठीक है और जैसे मान लेजेगा किसी का invalid आ रहा है ठीक है या error आ रहा है जो भी चीज आ रही है तो वही उसका जो है आप snapshot ले सकते हो या चोटा सा जो है आप GIF भी बना सकते हो उसके लिए यानि क 4-5 सेकिंड का चोटा सा वीडियो कि जो error आ रहा है कि बहुतों की समस्या इस तरह से हो रही थी कि जैसे upload answer पे click करते हैं तो अपनी file खोल ले है तो file ही नहीं खोल रही है वो दूसरे के phone से उन्हें करना पड़ रहा है मैंने इस तरह से काफी लोगों की समस्या हो रही थी उ आपको जो है तीन घंटे जैसे answer के लिखने के लिए मिलते हैं तीन घंटे और एक घंटा आपको अंसर upload करने का और answer जो है आपको पांच घंटे में अपना अंसर लिख सकते हैं यदि इसके बाद भी आप नहीं अपना upload कर पाए तो उसका जो है आपको पूरे करने के बाद ही email भीज सकते हो ठीक है उससे पहले आप नहीं बेजोगे उससे पहले आप अपना उसी पर ट्राइ करते रहिएगा ठीक है open book examination के पोर्टल पर थर्ड पॉइंट कह रहे हैं कि submission by boot email and portal will not be accepted तो यहां पर कह रहे हैं कि अगर आप email पर भी send कर देते हो और इसी हम कर रहे थे कल एक की इस तरह से समस्या आ रही थी काफी emergency में लोग वागोंने call करी तो यहां पर जो है एक की समस्या आ रही थी कि बहां पर जो है एक answer upload हो गया लेकिन duosra नहीं हो रहा था लेकिन वहो गया था दूसरे phone से try करने के बाद तो यहां पर जो है कि अगर और दीसरे चोता रहा थीक है तो यह दो एक सेंगा तो और आयाए स Both नहीं हो जाता है उस्वेस्ट उससे पने को सकते हो।ा जो है साफी है कि इसी तरह से कलकी एक घटना होई थी यहांपर छोह है सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब इस्टुरेंट जो इस्टुरेंट अपनी एंसर स्क्रिप्ट को फिलम्बित हो सकता है यानि कि देरी आ सकती है डीले हो सकता है आपका रिजल्ट क्यूंकि प्रोसेस के करने प्रोड़े क्योंकि आप जो है ओपन वॉक एग्जामिनिशन जो अपना दे रहे वो एमील के प्रोवाइड करी गई है, आपको केबल उस पर ही अपलोड करना है, ठीक है, अधर स्टुडेंटों को जो email id प्रोवाइड करी गई है, यानि कि जो normal student है, तो उनके email पर आपको नहीं send करना है, PWD category वाले स्टुडेंटों को अलग से email id दी गई है, ठीक है यह लिखा हुआ है इस पॉइंट में पांचवे पॉइंट में अब हम आगे पढ़ें जो छेटा पॉइंट है कि PG स्टुरेंटों के रिगार्डिंग है कि वाइट सम्मिटिंग स्क्रिप्ट वाइइमेल इफ पॉर्टल सम्मिशन फेलिड प्लीज मेंशन पेपर कोड एंड रोल लंबर इन सब्जेक्ट लाइं तो यहां पर यह कह रहे हैं कि जब आप अपना सम्मिटिंग करोगे करते हो अपनी इमेल पर ठीक है तो आपको सम् इसमें जो इसमें जो इंपोटेंट पॉइंट लगा वो हमें यही लगा कि आप जब अपनी अंसर स्क्रिप्ट अप्लोड करोगे मेल के दुरू तो आपको हम आप स्नैप सोट देना है ठीक है और आपको केबल जो आपको पांच घंटे दिये जा रहे हैं तीन प्लस एक प आपिए तेंक सो मुझ